कि आप कि मैं फ्रेंड्स और यदि आप पीजिटी टीजिटी इंग्लेश का प्रिप्रिशिन कर रहे हैं तो यह वह काप्स के जो वीडियो हैं वह आपके लिए बहुत इंपॉर्टन्ट है और यदि आपने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा है तो पार्ट वन को चेक कर हैं और प्लेलिस्ट में यदि आप जाएंगे तो यह आपको आप सारे पार्ट आपको मिलेंगे और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें क्योंकि जितने वी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंद मिलता रहता है इससे चलिए अब देखते हैं आज का आप दों को सही से बोलें और इसका इसका मतलब होता है पालना इसका मतलब होता है एंकुरेज करना इसका मतलब होता है नर्स करना तो देखें यहां पर क्या लिखा हुआ है यहां पर प्रोश सहान यानि कि एंकुरेज करना ओके तो यह यह एक पहला वोक्याब हो गया और एक example भी दिया हुआ है, तो आप इस तरह से example को भी पढ़ सकते हैं, और this was the first one, अब next हम देखते हैं, चलिए next वाला देखते हैं, और यहां पर दिया हुआ है, Segregate, और इसका प्रनुंसिशन, Segregate, Segregate, Okay, देखे प्रनुंसिशन चेक कर लिया, और यह वर्व है यहां पर, और Segregate का मतला अलग करना, तो एक example पढ़ लेते हैं, फटा फट, आप देखते हैं, तो आपको समझ माग गया, अब next हम बढ़ते हैं, Okay, so here the next one, futile, okay, futile, futile, okay, जिसका मतला होता है, बेकार, बयर्थ, okay, यहां पर यह adjective दिया हुआ है, और example देख लेते हैं, He made a futile attempt to cross the border, okay, तो यह भी आपको समझ माग गया, अब next बढ़ते हैं, Okay, चलिए, और अब next देखते हैं, अब profound, profound, okay, तो आप एक वर्स और सुन लेजे, Okay, जिसका मतला पारंगपती होता है, लेकिन आपको इसका एक और मेनिंग दिखा रहा हुआ हूँ, जो जादा इंपोर्टन है, एक्जाम के पॉन पॉन अब यू से, तो यहाँ पे लिखा हुआ है गहन, Okay, तो यह भी इसका, फानी उर्जा का गहन प्रयोग है, यह भी है, और पारंगपती है, और कभी-कभी डीप, यह नो, डीप के सेंस में भी लिया जाता है, तो याद रखेगा, profound का मीनिंग, अब next देखते हैं, Okay, दोस्तों, next है हमारा, malice, और pronunciation, Malice, Malice, Okay, pronunciation आपने देख लिया, और अब हम देखते हैं, इसका मतलब होता है, 12, इसका मतलब होता है, आपका hatred, और यहाँ पर एक example दिया है, she did it out of malice, Okay, अब next देखते हैं, Okay, दोस्तों, next vocable है हमारा, ephemeral, और इसका पनेंशेशन चेक कर लेते है, ephemeral, ephemeral, और इसका मीनिंग होता है, चनिक, यानि थोड़े टाइम के लिए, अब example देख लेते है, Indian philosophers, thought that one should leave aside, ephemeral, you know, pleasures, and look for lasting happiness, तो Indian philosopher और Western philosopher में यह बड़ा difference है, Okay, अब next हम देखे हैं, Okay, और next देखे हैं, अब देखे हैं, इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, सलाह देना, इसका मतलब निचे देखे होता है, यह चेतावनी देना, वर्न कना, Okay, वर्न यो, Okay, so aap bhi inha pae as above sakte aai hai he the example hai haapai ya know he admonished the child for his bad behavior the next one is benediction and when I'm talking about the benediction first we'll check pronunciation benediction benediction okay or aap bul sakte mangal kham nai hai hai example ba law first of all the priest comfort his benediction on the young girl okay तो ये वाला आपको समझ में आगया होगा चलिए जल्दी सहम नेक्स देखते है and the next one is accord, accord means what a agreement, एक बार पर नेन्सेशन चेक कर लेते है rüन्यक्त। इहा पार नेक्स देखते है। क्या म मैं आपके सब्सक्राइब नेक्सट। myst Wakya मिन आप पर नेक्सम्झ कुरू नेन्सेशन पर्रीके में प्र मत इसका मतला होता है चोटा मोटा चटपूट ओके एंपा इसमेंपल से आपको जयादा क्लियर हो जाएगा इन फर्स्ट फिस ऑफ चाथिस्गर इलक्षिन हमेड इस परेड़ इस परएड़ के लिए उपस्थिती हुई तो यह इसका मीनिंग था अब चलिए नेक्स्ट वाला वोग देखतें जल्दी से तो नेक्स्ट वान इस ग्रगेरियस और प्रनूंसेशन चेक कर लेते हैं और इसका मतलब होता है मिलनसार या फिर आप बोल सकते हैं तो यहां पर लिखाओ आपीसंस और ग्रगेरियस इन नेचर ओके